हेलो दोस्तों, मेरा नाम है योगी और मैं आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं अपने चैनल MotorSport World पे। और इससे पहले वाली वीडियो में मैंने बताया था आपको RS 200 में आने वाली कुछ common प्रॉब्लम्स के बारे में। और अभी तक अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा तो ऊपर आई बटन में वीडियो आ रही होगी, आप क्लिक करके उस वीडियो को देख सकते हैं। और आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊँगा उन सभी प्रॉब्लम्स के solution. और वीडियो को ज़्यादा लंबा ना खींचते हुए शुरुआत करते हैं हम इसकी पहली प्रॉब्लम और उसके solution के साथ, जो है इसकी फेयरिंग में आने वाली वाइब्रेशंस। तो फेयरिंग की वाइब्रेशन कम करने के लिए मेरे पास है कुछ फाइबर के वाशर, कुछ रबड़ के वाशर और एक डबल टेप। अब इनका यूज़ कैसे करना है वो मैं बताऊंगा आपको आगे की वीडियो में। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं इन पार्ट्स के बीच में गैप बना हुआ है। अब यहाँ हम डबल टेप का यूज़ करके इन गैप्स को भर सकते हैं और ये गैप्स भरने के बाद यहाँ की वाइब्रेशन ख़त्म हो जाएगी। तो अब मैं आपको बताता हूँ कि आपको इन वाशर का यूज़ कहाँ करना है। तो मैं इनमें से कोई भी एक रैंडमली नट खोल लेता हूँ। मैंने अभी ये यूज़ कर रखा है। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं इसमें ये जो वॉशर होता है ये प्लास्टिक, ये काफ़ी ज़्यादा हार्ड प्लास्टिक का होता है, जिसकी वजह से भी वाइब्रेशन बनती है। अब हम यहाँ यूज़ करेंगे रबड़ और फाइबर के वॉशर का, जो कि आप जानते हैं इसकी बजाय इसके कंपैरिजन में काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट होते हैं और सॉफ्ट होने के कारण ये वाइब्रेशन को भी एब्जॉर्ब करते हैं अपने अंदर। आपको इसके साथ ही, इनके साथ ही इस वॉशर का यूज़ करना है और वापस इस नट को कस देना है। तो जैसा कि आपने वीडियो में देखा, हमने इनके नट्स को खोलकर इसमें रबड़ और फाइबर के वॉशर ऐड किए हैं और जहाँ जहाँ फेयरिंग्स में गैप बन रहा था वहाँ हमने डबल टेप ऐड की है इसमें, जिससे इसकी फेयरिंग की वाइब्रेशन काफ़ी ज़्यादा कम हो गई है। और फेयरिंग्स के अलावा अगर आपको फुटरेस्ट पर भी वाइब्रेशन फील होती है तो आप एक अच्छा इंजन ऑयल डलवा सकते हैं अपने इंजन में, जिससे इंजन काफ़ी स्मूथ हो जाएगा और ओवरऑल बाइक की वाइब्रेशन कम हो जाएगी। तो अगली प्रॉब्लम इसका ग्राउंड क्लियरेंस। तो इसे इंक्रीज़ करने के लिए हमारे पास यहाँ दो तरीके हैं। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं इसके सोकर देखा, तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं इसके सोकर में आपको एडजस्टमेंट करने का ऑप्शन मिलता है। तो ये सबसे लोअर वाली पोजीशन है और ये सबसे हायर वाली पोजीशन है। तो आप हायर पे इसे सेट करके इसका ग्राउंड क्लियरेंस कुछ mm तक बढ़ा सकते हैं। और फिर भी अगर आपको दिक्कत आ रही है तो आप बात करते हैं दूसरे तरीके की। तो जैसा कि मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था, इसका सबसे ज़्यादा टच होने वाला पार्ट है इसका अंडरबेली एग्जॉस्ट। तो मार्केट में बहुत से अच्छे अच्छे एग्जॉस्ट अवेलेबल है। आप इस अंडरबेली एग्जॉस्ट को रिमूव करके एक अच्छा एग्जॉस्ट सिस्टम लगवा सकते हैं अपनी बाइक में, जिससे इसका ग्राउंड क्लियरेंस इंक्रीज हो जाएगा। अब बात करते हैं अगली दो प्रॉब्लम की, जो एक है इसके स्पीडोमीटर से रिलेटेड और एक है इसके स्टार्टिंग से रिलेटेड। अब ये दोनों प्रॉब्लम्स एक ही वजह से आती है, जो है आपकी बैटरी से रिलेटेड। जब आपकी बैटरी कम चार्ज होती है तो ही ये दोनों प्रॉब्लम आपको फेस करनी पड़ती है। अब इसका solution यही है कि आप अपनी बैटरी को कहीं दुकान से जाके चार्ज करवा सकते हैं, या ज़्यादा प्रॉब्लम आ रही है तो आप अपनी बैटरी को चेंज करवा सकते हैं। ये प्रॉब्लम मेनली उन लोगों को आती है जो कि लोकल एरिया में या मार्केट वार्केट में ज़्यादा अपनी बाइक को चलाते हैं, क्योंकि ऐसी ऐसी सिचुएशन में बैटरी का कंजप्शन बढ़ जाता है और बैटरी चार्ज कम हो पाती है, इसलिए आपको ये प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है। जो लॉन्ग टूर करते हैं या हाईवे की राइड करते हैं उन्हें ये प्रॉब्लम नहीं आती, क्योंकि एक सेल्फ के बाद उनकी बाइक काफ़ी लंबी दूरी तक चलती है और जिससे उसकी बैटरी चार्ज हो जाती है, इसकी वजह से उन्हें ये प्रॉब्लम नहीं आती। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं जल्दी आपसे एक नई वीडियो में, तब तक के लिए do good riding, be safe.